ये है जायरो एक्स दुम्या की पहली दो पईयों पे चलने वाली कार। ये एक टू-विलर सेल बैलंसिंग कार थी जिसें 1967 में as a prototype बनाया गया था। ये कार बाइक की तरह सरफ दो पईयों के सपोर्ट पर ही चलती है। बाइक को चलाते समय राइडर अपने वजन से बाइक को बैलंस कर सकता है। लेकिन इस कार को बैलंस करने के लिए काफी advanced technology का इस्तमाल किया गया था। जिससे आप इसे चाकर भी एक site को नहीं गिरा सकते है। अगर आपने इसे गिराने की कोशिश की तो ये खुद से ही खुद को बैलंस कर पाती है। इस कार की top speed है करीब 200 km पर आज लेकिन आज तक ये 10120 से उपर नहीं जा पाई। ये कार वैसे तो कभी production में नहीं आपाई लेकिन नीचे दिये गए related बटन पर क्लिक करके आप इस पर हमारी detailed वीडियो देख सकते हैं जो की काफी interesting है।